Hello students, welcome to our channel. तो आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है ratio एंड Proportion. तो ये टॉपिक जो है ये मैंने एक वीडियो बनाया था पहले वेरिएशन, उसके साथ बिल्कुल सेम है। मतलब आप अगर उससे समझ जाएंगे तो इसे भी बिल्कुल समझ जाएंगे। तो मेरा एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ पहले जाके उस वीडियो को देख लीजिए, आपको वीडियो हमारे चैनल में मिल जाएगा। उस वीडियो का तीन पार्ट है वेरिएशन का, तो आप अगर जॉइंट वेरिएशन भी देखेंगे तो भी होगा, या फिर पहले वाला वीडियो पार्ट वन भी देख लेंगे तो भी होगा। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो ratio जो है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। पहला है सिंपल ratio, उसके बाद इन्वर्स ratio और तीसरे के बाद मिक्स्ड ratio. तो सिंपल ratio में होगा ए इज टू बी, ये जो साइन है ना इसे हम लोग इज टू कहते हैं। अब इन्वर्स ratio जो है वो सिंपल ratio के बिना कुछ नहीं है। मतलब आपको पहले एक ratio दे दिया जाएगा, कहा जाएगा इसका इन्वर्स ratio करो, तो ए इज टू बी का इन्वर्स ratio होगा बी इज टू ए। ऐसे सब जगह बी इज टू ए का इन्वर्स ratio होगा ए इज टू बी, वो आप जैसे बिल्कुल आप देख ही सकते हैं। और मिक्स्ड ratio जो है वो दो ratio को एक साथ मल्टीप्लाई करने का काम करता है। यहाँ पर A C is to B D तो हो गया। तो चलिए अब चलते हैं पहले मैथ की ओर। तो हमारा पहला जो मैथ है, calculate the mixed ratio of P Q is to R and R is to P Q. तो आप समझ ही जाएंगे अब हमें क्या करना है, दोनों को मल्टीप्लाई, तो मतलब पी क्यू और उसके साथ आर मल्टीप्लाई करेंगे तो पी क्यू आर, और इसके बाद पी क्यू और इसके साथ भी आर मल्टीप्लाई करेंगे तो हो गया पी क्यू आर। अब जब दोनों सेम है, और एक बात मैं बताना भूल गया, ए इज टू बी इसका मतलब ए बाई बी भी हो सकता है, मतलब यही होगा। तो यहाँ पर इन दोनों को अगर हम लोग डिवाइड कर दे ए बाई बी की तरह तो वन इज टू वन हो जाएगा। अब आपको हमेशा ये बात लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस ये आप याद रखिएगा तो हर जगह इजी होगा। तो चलिए अब दूसरे मैथ की ओर। तो हमारा अगला मैथ है A is to B is equal to six is to seven और B is to C is equal to eight is to nine, then इसका क्या होगा। तो ए यहाँ पर मैंने लिख लिया A by B is equal to six by seven. अगर हम लोग दोनों तरफ के बी का वैल्यू बी का वैल्यू सेम कर दे तो हमें सेम आंसर मिले। तो अगर हम लोग इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दे, सपोज यहाँ पर एट और यहाँ पर सेवन, तो अगर आप इसके साथ सेवन करेंगे मल्टीप्लाई तो यहाँ पर भी सेवन करना पड़ेगा और यहाँ पर भी एट करना पड़ेगा। तो सिक्स एट जो फोर्टी एट और ये हो गया फिफ्टी सिक्स, यहाँ पर हो जाएगा। तो हमारा जो A is to B is to C हो गया तो हो जाएगा forty eight is to fifty six is to sixty three. तो ये बहुत इजी है। अगर सपोज आपको कहा जाता है ए इज टू सी निकालने के लिए, तो आप इजीली सिर्फ ए बाई बी और मल्टीप्लाई बी बाई सी कर देते तो आपका आंसर मिल। तो यहाँ पर सिक्स बाई सेवन और एट बाई नाइन भी मल्टीप्लाई होगा तो आपका अपना आंसर मिल जाता है। तो चलिए अब चलते हैं अगले मैथ की।
तो हमारा अगला मैथ है three x minus two y is to x plus three y is equal to five is to six. Then हमें ये कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर आप देखिए three x minus two y by x plus three y is equals to five by six. तो इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई अगर हम लोग कर दें तो सिक्स थ्री जा eighteen x minus twelve y is equals to five x plus fifteen y. तो अब हम लोग eighteen x minus five x, तो यहाँ पर हो गया thirteen x is equals to, ये इस तरफ जाएगा तो ट्वेंटी सेवन वाई। तो एक्स बाई वाई क्या होता, ट्वेंटी सेवन बाई थर्टीन। तो अब आप लोग देखिए, अब हम लोग x का, सिर्फ x का वैल्यू लेंगे तो सिर्फ x का वैल्यू हो गया ट्वेंटी सेवन के। अगर हम लोग इन दोनों को इस टू कर देंगे तो ट्वेंटी सेवन के और थर्टीन के का के के हट जाएगा, तो ट्वेंटी सेवन बाई थर्टीन चलाएगा। तो आप यहाँ पर के के बदले कुछ भी धर सकते हैं, मैंने बस के लिया है। तो अब इन एक्स और वाई का वैल्यू अगर हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे तो हमारा आंसर चला आएगा। तो फोर के साथ ट्वेंटी सेवन के माइनस वाई के साथ थर्टीन के, यहाँ पर नीचे हो गया टू के साथ x fifty four k plus thirty nine k. तो हमारा, तो मैंने वक्त बचाने के लिए ये कैलकुलेशन कर दिया है, आप देख सकते हैं ये हो गया आंसर। तो चलिए अब अगले मैथ की ओर। तो अगला मैथ है इन चारों के साथ क्या ऐड करने पे वो लोग प्रोपोर्शनल हो जाएंगे, मतलब टू प्लस एक्स, सपोज मैंने इन चारों के साथ एक्स ऐड किया है तो two plus x is to four plus x double is to six plus x is to ten plus x. तो ये डबल इज टू का जो मीनिंग है वो आपको समझ आ जाएगा अभी ये। तो two plus x by four plus x, ये डबल इज टू का मीनिंग है equals to six plus x by ten plus x. अब ये सिंपल है, इन दोनों को आप सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्स का जो वैल्यू आ जाएगा वही आंसर होगा। तो मैं यहाँ पर वक्त बचाने के लिए थोड़ा सा शॉर्ट में कर देता हूँ। Ten plus x is equals to six plus x multiply four plus x. तो यहाँ पर जो एक्स का वैल्यू होगा वो होगा टू। तो अब आप लोग बाकी कैलकुलेशन खुद कर लीजिएगा, ये वीडियो जाकि लंबा ना हो इसलिए मैंने ये किया है। तो अगला मैथ चले आते हैं। तो ये जो मैथ है one by twelve and one by seventy five का बीच वाला नंबर, मतलब यहाँ पर ऐसा था इस टू, तो यहाँ पर जो बीच वाला नंबर है वो हो जाएगा one by twelve by x is equals to x by one by seventy five. तो यहाँ पर जो एक्स है वो वन बाई ट्वेल्व एक्स हो जाएगा और यहाँ पर ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव एक्स। तो ये हो गया x square is equal to one by twelve plus multiply seventy five. तो x is equals to root over ये वाला ट्वेल्व मल्टीप्लाई सेवेंटी फाइव, ये सॉरी, तो ये हो जाएगा आंसर वन बाई थर्टी। तो अब चलिए बढ़ते हैं अगले मैथ।
तो हमारा अगला मैथ है A B and C and D are the consecutive proportion. तो कॉन्जिक्यूटिव का मतलब ये आप जान लीजिए, A by B is equals to B by C is equals to C by D is equals to K. तो अब हम लोगों का हो गया A is equal to B K, C B is equal to C K और C is equal to D K. अब जब हम लोग यहाँ पर ए बी सी का वैल्यू देंगे तो यहाँ पर B equals to C K हो जाएगा, उसके बाद C is equal to D K हो जाएगा, ऐसे ही बढ़ता रहेगा। तो इन, इन सब के लिए हम लोग करेंगे एल एच एस, मतलब ये वाला लेफ्ट साइड और ये वाला राइट साइड। तो यहाँ पर हम लोग ए के, ए बी और सी डी के जगह उनके वैल्यू बैठाएंगे। तो ये हो जाएगा हमारा D K cube whole square minus D K square whole square. मैं यहाँ पर डायरेक्ट उनका वैल्यू दे दे रहा हूँ, आप लोग इसे सिंप्लीफाई कर लीजिएगा। तो अब हम लोगों का जो आंसर निकलेगा वो होगा डी फोर के फोर और K square minus one whole square. मैं ये नहीं कर रहा क्योंकि ये कैलकुलेशन बहुत बड़ा होगा, दो तीन लाइन का होगा, फिर भी टाइम बचाने के लिए मैं ये कर रहा हूँ। B square minus C square इसका होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा डी के स्क्वायर का whole square minus D K उसका होल स्क्वायर उसका होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा D square K to the power four minus D square K square. ये हो गया डी फोर, मतलब डी फोर यहाँ पर नहीं होगा, डी स्क्वायर कॉमन लिया और के स्क्वायर कॉमन लिया तो के स्क्वायर माइनस वन रहा पूरा होल स्क्वायर, तो डी फोर हो जाएगा और यहाँ पर के फोर हो जाएगा के स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। तो अब चलिए अगले मैथ की ओर। तो हमारा अगला मैथ ये है। अब हम लोग इसको जो करना है, देखिए यहाँ पर हम लोग ऊपर नीचे में सी मल्टीप्लाई करेंगे। अब आप लोग सोचेंगे कि मैंने क्यों यहाँ पर सी मल्टीप्लाई किया, तो ये प्रैक्टिस है, आप जितना प्रैक्टिस करेंगे ये मैथ्स ये उतने आते जाएंगे। तो यहाँ पर A C Y minus B C X by C square, उसके बाद B C X minus A B Z by B square, और यहाँ पर A B Z minus A C Y by A square. अब तीनों को ऐड कर दीजिए, ए सी वाई। अब देखिए ऐड करने पे इसके साथ ये माइनस हो जाएगा, इसको ए बी जेड के साथ ये माइनस हो जाएगा, इसके साथ ये माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो होगा ज़ीरो।
अब मैं टोटल नहीं लिख रहा हूँ, आप लोग थोड़ा ले सॉरी। तो यहाँ पर ये हो गया ज़ीरो। अब देखिए हम लोग इन तीनों के इक्वल्स टू ये लिखे थे, तो अब इनके इक्वल्स टू क्या है, ये है, तो हम लोग लिख सकते हैं A Y minus B X by C is equals to zero. तो A Y is equals to B X, क्योंकि सी इसके ज़ीरो हो गया और यहाँ पर माइनस बी एक्स इस पर आया तो प्लस बी एक्स, तो एक्स बाई वाई हो गया हमारा ए बाई बी, और यहाँ पर हो जाएगा X by A is equal to Y by B. Same इसके साथ भी हम लोग वही करेंगे, तो हमारा जो आ जाएगा वो है Y by B is equals to Z by C. तो अब आप समझ ही सकते हैं क्या हो सकता है, Y by B is equal to Z by C. तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, और अगला वीडियो इसका ही पार्ट टू होगा, तो प्लीज़ उसे ज़रूर देखिएगा।